सिर खुला हुआ था, ब्रेन मैटर गायब था, रीढ़ की हड्डी टूटी हुई थी, शरीर पर कुल 40 जगहों पर चोट के निशान थे। दिल्ली के कंझावला में 20 साल की लड़की के साथ कितनी हैवानियत हुई थी, उसकी कहानी पोस्टमार्टम रिपोर्ट बता रही है। मृतका की स्कूटी को टक्कर मारते हुए कार उसे 12 किलोमीटर तक घसीटते हुए ले गई, जिसके चलते उसकी मौत हो गई और उसका शव क्षत विक्षत हो गया। मौलाना आजाद मेडिकल कॉलेज में डॉक्टर के एक मेडिकल बोर्ड ने उसके शव की ऑटोप्सी की और दिल्ली पुलिस को बताया कि मृतका का ब्रेन मैटर तक गायब था, पसलियां पीछे की तरफ से निकली हुई थी, बुरी तरह से पीसी हुई। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि अंजलि की कमर के हिस्से में रीढ़ की हड्डी में फ्रैक्चर था और उसका लगभग पूरा शरीर मिट्टी और गंदगी से सना था। डॉक्टरों ने कहा कि सदमा और ज्यादा खून बहने के चलते मौत हो गई। मौत के वक्त मृतका की दोस्त उसके साथ थी। उसने जो बताया वो भी कम हैरान करने वाला नहीं था।
गाड़ी हम ले लड़की आगे गिरी, मैं साइड में गिर गई, फिर टक्कर हो गई, वो गाड़ी के नीचे घुस गई। हाँ, लड़कों को पता था कि भाईजान उनके नीचे एक लड़की है। लड़कों ने जान पूछ के ये इस के इस मौत को अंजाम दिया। उनको पता था, लड़की नीचे से चिल्ला रही थी, मैं होपलेस हो गई थी बहुत ज्यादा, इसलिए मैं घर मैं चली गई। मैंने किसी को डर के मारे नहीं बताया। मैं किसको बताती, मैंने किसी को नहीं बताया। मैं घर पे चली गई डर के मारे। मैं घर पे जाने के बाद मैं बहुत रोई।
मृतका की दोस्त ने बताया कि एक्सीडेंट के बाद वो इतनी ज्यादा डर गई थी कि चुपचाप घर चली गई। जब पुलिस पड़ताल करते हुए इन तक पहुंची तब पूरी बात का खुलासा किया। ऐसे में सवाल उठता है कि चुप रहने की वजह डर है या कुछ और। होटल में मृतका जिन दोस्तों से मिलने गई थी, क्या पुलिस उन तक पहुंची है? Kanjhawala Case में ऐसे कई अनसुलझे सवाल हैं जिनका जवाब आना अभी बाकी है।